नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश एक बार फिर से SURESH ACADEMY में आपका स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए AWES PRT TGT PGT 2024 के लिए जो सेक्शन बी इन तीनों के लिए कॉमन होता है, उसका जो एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि दोस्तों मैंने जो पेडागोजी की फर्स्ट वीडियो कराई थी उसमें पेडागोजी का सारा का सारा सिलेबस आपको डिस्कस किया था दोस्तों आपके साथ। तो उसमें RTE Act 2009 जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। इससे रिलेटेड आपके 2 से 3 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं दोस्तों। जैसा कि आपने अगर सिलेबस देखा होगा तो आपके जो पेडागोजी के क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों वो 20 आने वाले हैं। कितने क्वेश्चन आने वाले हैं? 20 क्वेश्चन आने वाले हैं। तो उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है RTE Act 2009 दोस्तों। तो उससे रिलेटेड 2 से 3 क्वेश्चन आ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो दोस्तों पूरे RTE Act 2009 को मैं इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो भी लेकर आया हूँ और इसकी जो थ्योरी है वो भी लेकर आया हूँ। और दोस्तों जो क्वेश्चन है उसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन लाऊंगा। एक्चुअली एक्सप्लेनेशन क्या, मैं जो थ्योरी लाया हूँ उसी के अकॉर्डिंग आप उसके जो क्वेश्चन के आंसर आसानी से दे पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों मुझे लगता है अगर आप इस वीडियो को पूरी अंत तक देख लेते हैं तो मुझे लगता है RTE Act 2009 से अगर आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से कर देंगे दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों। पहला क्वेश्चन क्या है और इसके बारे में एक्सप्लेनेशन क्या है वो सारा दोस्तों मैं इस टाइप से आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों। तो देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देख लेते हैं दोस्तों। RTE Act was implemented in India with effect from. तो RTE Act जो है, Right to Education Act जो है 2009 वाला, वो कब इम्प्लीमेंट हुआ हमारे इंडिया में, कब से इफेक्ट हुआ, कब से लागू हुआ, ये हमसे पूछा गया दोस्तों। तो वैसे तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लेकिन इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है दोस्तों, हम RTE Act 2009 के बारे में पढ़ रहे हैं दोस्तों। RTE Act 2009 के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसको हम कहते हैं राइट टू एजुकेशन दोस्तों, या हम इसके लिए पूरा कहेंगे the right of children to free and compulsory education 2009, इस एक्ट का पूरा नाम है दोस्तों। तो दोस्तों जो RTE Act 2009 है ये कब आया था दोस्तों? ये 2009 में आया था दोस्तों। कब आया था? 2009 में आया था दोस्तों। 2009 में पास हुआ था दोस्तों। एक्चुअली संसद में ये पास हो गया था, तीनों सदनों से 2009 में पास हो चुका था 2009 में दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों ये जो आया था ये 86वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो 2002 में हुआ था इसके अकॉर्डिंग हुआ था। जो 86वां संविधान संशोधन 2002 में हुआ था उसके अकॉर्डिंग ये जोड़ा गया था दोस्तों। उसके अकॉर्डिंग जब ये जोड़ा गया था तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया ये 2009 में क्या हुआ था, संसद से पास हो गया, तीनों सदनों से पास हो गए दोस्तों। तो जब पास हो गया तो उसके बाद जैसा कि दोस्तों आपको पता है हमारा जो नया सत्र है, स्कूल का नया सत्र जो है वो 1 अप्रैल से शुरू होता है, 1 अप्रैल से ही तो शुरू होता है। तो 1 अप्रैल 2010 से इसको लागू कर दिया गया। इसको क्या कर दिया गया, ये इफेक्ट में आ गया इंडिया में। इंडिया में क्या लागू कर दिया गया 1 अप्रैल 2010 से दोस्तों। लेकिन जम्मू और कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर एक ऐसा प्रदेश था जिसमें उस समय लागू नहीं किया गया था दोस्तों, क्योंकि उस समय धारा 370 लागू थी। लेकिन अभी जब धारा 370 हटा दी गई है जम्मू कश्मीर में तो ये लागू हो गया वहाँ भी। RTE act अब जम्मू कश्मीर में भी लागू कर दिया गया है। लेकिन जब 2010 में लागू किया गया था तब वहाँ पर लागू नहीं किया गया था दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर धारा 370 थी दोस्तों, इस वजह से। इसके अलावा दोस्तों जान लेते हैं कि आरटीई एक्चुअली में है क्या। ये तो हमने जान लिया कि ये कब आया संसद में, कब पास हुआ और कब आ, कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा आया था। 86 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा आया था 2002 वाले के, और 1 अप्रैल 2010 को लागू हो गया था, लेकिन जम्मू कश्मीर में उस टाइम पे लागू नहीं हुआ था। लेकिन दोस्तों आरटीई एक्चुअली में क्या है तो ये जान लेते हैं दोस्तों। तो आरटीई क्या है दोस्तों, ये है 6 से 14 वर्ष के बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रदान करना इसका उद्देश्य था। जो आरटीई का उद्देश्य था वो क्या था दोस्तों, 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं, 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रदान करना। फ्री का मतलब निःशुल्क, फ्री का मतलब निःशुल्क, कंपलसरी मतलब अनिवार्य। तो अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना बच्चों को देना, ये क्या था, इसका उद्देश्य था RTE Act 2009 का दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों नॉर्मल जो चाइल्ड होगा, जो नॉर्मल बच्चा होगा उसके लिए तो 6 से 14 वर्ष के बीच का है। इसके अलावा अगर कोई किसी वजह से अक्षम है, कोई प्रॉब्लम है या हैंडीकैप है, मतलब डिसेबल है, अक्षम है, तो उसके लिए दोस्तों 6 से 18 वर्ष है दोस्तों। तो जो डिसेबल स्टूडेंट है, जो डिसेबल चाइल्ड है, उसके लिए वो 6 से 18 वर्ष तक के बच्चे के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन प्रदान करने का इसका उद्देश्य था RTE Act 2009 का दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों जब ये RTE Act 2009 आया था तो इसमें हुआ क्या था दोस्तों, संविधान में जैसा कि हमने बताया छियासीवें संविधान कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 के अकॉर्डिंग क्या हुआ था, ये RTE Act जोड़ा गया था, RTE Act आया था। तो इसी में क्या हुआ था दोस्तों, संविधान जो था उसमें आर्टिकल 21 ए को जोड़ दिया गया था। इसी के द्वारा जब ये RTE Act आया तो संविधान में जो आर्टिकल 21 ए है, पहले 21 हुआ करते थे केवल, तो 21 में 21 ए को जोड़ दिया गया, जिसका क्या काम था दोस्तों, बच्चों को संविधान में जब ये आर्टिकल जोड़ दिया गया तो इसका मतलब ये था दोस्तों कि इस आर्टिकल के थ्रू, इस आर्टिकल के द्वारा जो बच्चे हैं 6 से 14 वर्ष के, जो नॉर्मल चाइल्ड हैं, उनके लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जाएगी दोस्तों, इस एक्ट के द्वारा, इस आर्टिकल के द्वारा और इस एक्ट के द्वारा दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों इसे अगर हम कहें जो आर्टिकल 21 ए है, इसे राइट टू लाइफ भी कह सकते हैं, जीवन के एक अधिकार है और इसे आप मूल अधिकार कह सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों जो आरटी 2009 एक्ट है, इसमें दोस्तों 7 चैप्टर आते हैं। कितने? 7 अध्याय हैं और अड़तीस, अड़तीस क्या हैं दोस्तों, आर्टिकल हैं। कितने आर्टिकल? 38 आर्टिकल एक्चुअली में थे, जब ये लागू हुआ था 1 अप्रैल 2010 को, तब इसमें 7 चैप्टर थे और 38 आर्टिकल थे, 38 धाराएं थीं दोस्तों। लेकिन 2019 में एक धारा को जोड़ दिया गया, अब कितने हो गए? 39 आर्टिकल हो गए दोस्तों। कितने हो गए भाई? 39 आर्टिकल अब हो गए हैं दोस्तों। तो पहले कितने थे? 38 थे, अब एक और जोड़ दिया 2009 में, तो 2019 में एक्चुअली 10 साल के बाद, तो अब 39 आर्टिकल हो गए दोस्तों। तो जो एक नया आर्टिकल जोड़ा गया दोस्तों, ये किससे रिलेटेड है इसके बारे में दोस्तों जो मैंने पेडागोजी की पहली वीडियो आपके लिए AWES के लिए मैंने कराई थी दोस्तों, उसमें मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल से बताया दोस्तों। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप एक बार जाके उसे देख लीजिएगा। उसमें मैंने बताया डिटेंशन के लिए कि भाई एक्चुअली क्या था ना, RTE Act 2009 में लिखा था कि 1 से 8 तक के बच्चे को हम फेल नहीं कर सकते किसी भी क्लास में, किसी भी कंडीशन पे। तो जो आर्टिकल 1 है इसके बारे में बात की गई है, जो कि मैंने पिछली वीडियो जो पेडागोजी की पहली वीडियो मैं लेकर आया था आपके लिए AWES 2024 के लिए, उसमें मैंने डिटेल से बताया है वो किसके लिए, उसमें क्या लिखा है दोस्तों, ये सब बताया मैंने दोस्तों। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं, ये तो हो गया इक्कीस ए और इसमें 7 चैप्टर हो गए और 38 आर्टिकल थे पहले, एक और जोड़ दिया 10 साल के बाद 2019 में, अब 39 आर्टिकल हो गए दोस्तों। ये तो बात हो गई इसकी। अब आरटीई लागू करने वाला जो पहला कंट्री था, जो राइट टू एजुकेशन लागू करने वाला दुनिया का पहला कंट्री जो था दोस्तों, वो था नॉर्वे। वो कौन सा था? नॉर्वे दोस्तों। लेकिन हमारा इंडिया, हमारा देश भारत जो था वो 135वां देश था जिसने 2009 में, दो हज़ार, एक अप्रैल 2010 को जो लागू हुआ था RTE Act 2009, वो हमारा 135वां देश बना है। आरटीई को लागू करने वाला 135वां देश बना है दोस्तों। मतलब सोचिए आप दोस्तों कि हमारा देश कितना पिछड़ा, मतलब कितने दिन के बाद, कितने बाद में हमारे देश ने आरटीई को अपनाया दोस्तों। और देश पहले ही अपना चुके, मतलब 134 देश पहले ही आरटीई को लागू कर चुके अपने देशों में, और सबसे पहले नॉर्वे ने लागू किया था अपने देश में दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों मैं बता दूँ, ये जो RTE Act 2009 जब लागू हुआ था 1 अप्रैल 2010 को, तो उस समय जो प्रेसिडेंट थी वो प्रतिभा पाटिल जी थी। कौन थी भाई दोस्तों? प्रतिभा पाटिल थी। और जो प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर जो दोस्तों थे वो थे मनमोहन सिंह। और उस समय एचआरडी, एक्चुअली जो इस समय जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है उसका नाम एचआरडी मिनिस्ट्री हुआ करता था, तो उस समय एचआरडी मिनिस्टर जो थे वो थे कपिल सिब्बल। कौन थे दोस्तों? कपिल सिब्बल दोस्तों। ये भी कई बार आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है दोस्तों, तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें एक आर्टिकल 45 की भी बात की गई है दोस्तों। तो आर्टिकल 45 एक्चुअली क्या है, एक मूल अधिकार है, मूल कर्तव्य डीपीएसपी में जोड़ दिया गया है दोस्तों, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन के लिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जो इक्यावन ए का ग्यारहवां मूल अधिकार मतलब जोड़ दिया, ग्यारहवें जो इक्यावन ए में मूल अधिकार हैं उसमें ग्यारहवां मूल अधिकार इसको कर दिया गया है, किसको? Free, free and compulsory education को दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, जो राष्ट्रीय स्तर पर जो शिक्षा अधिकार की निगरानी करता है, जो राष्ट्रीय स्तर पर आरटीई की निगरानी करता है, वो कौन सा डिपार्टमेंट है? वो है एनसीपीसीआर, जिसे हम कहते हैं national commission for protection child rights.
कौन सा है दोस्तों, इसे अच्छे से याद रखिएगा, ये कई बार पूछ लिया जाता है। NCPCR national commission for protection child right, जो बच्चे के राइट्स हैं उसके प्रोटेक्शन करने की कमीशन नेशनल कमीशन NCPCR को कहते हैं दोस्तों। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था जो RTE 2009 है इसमें 7 चैप्टर हैं। कितने? 7 चैप्टर हैं और 38 और प्लस एक उनतालीस क्या हो गए भाई, आर्टिकल हो गए, धाराएं हो गई दोस्तों। तो उसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट धाराएं हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है या किसी टीचिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, वो मैं बता दे रहा हूं दोस्तों। तो धारा 12 जो है उसमें लिखा है दोस्तों, जो EWES candidate होते हैं उनके लिए हर स्कूल में 25% रिजर्वेशन दिया जाएगा। कितना रिजर्वेशन दिया जाएगा दोस्तों? 25% रिजर्वेशन दिया जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं जो धारा 17 है उसमें लिखा है नो पनिशमेंट, हम किसी भी बच्चे को पनिशमेंट नहीं दे सकते दोस्तों। सरकारी स्कूल में, सरकारी स्कूल में क्या 1 से 8 तक के बच्चे को किसी को हम पनिशमेंट नहीं दे सकते, पिटाई नहीं कर सकते दोस्तों, किसी भी बच्चे की पिटाई हम नहीं कर सकते। ये धारा 17 में लिखा है RTE 2009 की दोस्तों। धारा 17 में लिखा है हम किसी भी बच्चे की पिटाई नहीं कर सकते, कोई पनिशमेंट नहीं दे सकते दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों जो धारा 25 है वो क्या कह रही है दोस्तों, स्टूडेंट टीचर रेशियो के बारे में बताती है। तो जो प्राइमरी लेवल पर जो रेशियो होता है, जो प्राइमरी लेवल पर जो रेशियो होता है दोस्तों स्टूडेंट टीचर का, वो होता है अगर 30 स्टूडेंट हैं क्लास में तो उसके लिए एक टीचर होगा दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा अपर प्राइमरी की अगर हम बात करें तो 35 स्टूडेंट पर एक टीचर होगा, 35 स्टूडेंट पर एक टीचर होगा, ये अपर प्राइमरी का हो गया रेशियो दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों जो इंपॉर्टेंट धारा हो जाती है धारा 28, तो धारा 28 में दोस्तों लिखा है नो प्राइवेट ट्यूशन, कोई भी सरकारी टीचर प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता दोस्तों। अगर वो पढ़ाएगा वो तो वो दंडनीय अपराध होगा दोस्तों, कानूनन अपराध होगा दोस्तों। तो नो प्राइवेट ट्यूशन, कोई ट्यूशन नहीं दे सकता दोस्तों। तो ये तो हो गई इसकी थ्योरी, और इससे रिलेटेड अब दोस्तों क्वेश्चन देख लेते हैं। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होने वाले थे दोस्तों, जैसा कि पहला क्वेश्चन हम देख ही चुके हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो गया वो तो क्या हो गया, 1 अप्रैल 2010 को क्या हुआ था, इफेक्ट में आया था, इम्प्लीमेंट हुआ था दोस्तों। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 दोस्तों, इसके अकॉर्डिंग तो which of the following construct does the rights to education act 2009 advocated. तो दोस्तों जो 2009 RTE act है वो किसकी वकालत करता है, किस कंस्ट्रक्शन की वकालत करता है, इंक्लूसिव एजुकेशन की या सेग्रेशन की, मेन स्ट्रीम की या इंटीग्रेटेड एजुकेशन की दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपको क्या बता दूं दोस्तों, तो दोस्तों क्या हो जाएगा, इंक्लूसिव एजुकेशन हो जाएगा। इसके अकॉर्डिंग कौन सा हो जाएगा दोस्तों, इंक्लूसिव एजुकेशन क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि RTE Act 2009 में क्या कहा गया है दोस्तों, free and compulsory education for all, जितने भी चिल्ड्रन हैं सबके लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जाएगी। तो दोस्तों सभी के लिए जब बात की जाती है, सभी के लिए एजुकेशन दी जाएगी, समान एजुकेशन दी जाएगी, तो ये तो इंक्लूसिव एजुकेशन में ही बात की जाती है। ये कहाँ पे की जाती है भाई दोस्तों, इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन में सबको, चाहे वो किसी जाति किसी धर्म का व्यक्ति हो, किसी जाति या धर्म का बच्चा हो, उसके लिए समान एजुकेशन दी जाएगी, फ्री दी जाएगी और कंपलसरी अनिवार्य एजुकेशन दी जाएगी RTE Act 2009 के अकॉर्डिंग। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। सो दोस्तों एक बार मैं कहना चाहूँगा आपसे दोस्तों, जैसे कि जो अभी मैंने थ्योरी बताई है आरटीई की और इससे रिलेटेड जो मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ दोस्तों, तो थ्योरी और क्वेश्चन अगर आपको अच्छे लग रहे हैं दोस्तों तो आप क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए दोस्तों। SURESH ACADEMY चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है। The word compulsory in the right to free and compulsory education act 2009 means. तो जो RTE Act 2009 है इसमें जो कंपलसरी है, जो कंपलसरी वर्ड है, इसका मेन जो मीन है वो क्या है, मेन अर्थ जो है वो क्या है, वो हमसे पूछा गया है दोस्तों। तो पेरेंट्स, जैसे कि मैंने बताया, फ्री मतलब निःशुल्क, बिना कि मतलब कोई भी फीस नहीं ली जाएगी, निःशुल्क का मतलब कोई भी फीस नहीं ली जाएगी, फ्री का मतलब तो ये हो गया। तो कंपलसरी जो अनिवार्य होता है, तो अनिवार्य का रियल में मतलब क्या है ये हमसे पूछा गया दोस्तों। Parents are compulsory force to send force to send their children to school to avoid punitive action. मतलब ऐसा थोड़ी ना है कि भाई पेरेंट्स को अगर वो नहीं भेजेंगे, उन्हें ज़बरदस्ती भेजना ही है बच्चों को, मतलब अनिवार्य है, भेजना चाहिए। हम ये नहीं कह सकते कि आप अपने बच्चे को मत भेजिए, हम पेरेंट्स से ये नहीं कह सकते, लेकिन उन्हें फोर्सफुली भेजना पड़ेगा ये बात नहीं है, ये बात नहीं कही गई है। अगर पेरेंट्स चाहें तो रोक भी सकते हैं, हम फोर्सफुली नहीं बुला सकते हैं या पेरेंट्स को फोर्स नहीं कर सकते हैं कि बच्चे को भेजो भाई। और compulsory education is imparted through continuous test, test की बात आ जाती तो वैसे ही गलत हो जाता दोस्तों। Central government will ensure admission attendance and completion elementary education, ये बात भी गलत हो जाएगी दोस्तों। सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ये अंडर में ये चीज़ आती हैं, बट जो दोस्तों ये एडमिशन अटेंडेंस और कंप्लीशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन का काम होता है वो उस जहाँ पे बच्चा रहता है वहाँ की गवर्नमेंट का काम होता है, स्टेट गवर्नमेंट का काम होता है। तो appropriate government will ensure admission attendance and completion of elementary education, ये हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होने वाला है, क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं क्या कह रहा है दोस्तों। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जिससे कि हमें सारे ऑप्शन अच्छे से दिख जाएं दोस्तों, सारे ऑप्शन और क्वेश्चन अच्छे से दिख जाए दोस्तों। तो by which constitutional amendment the work of providing wage to right to education act 2009 was done. तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है जो RTE Act 2009 को लाने वाला था? तो दोस्तों अभी हमने थ्योरी में बताया था वो है छियासीवां अमेंडमेंट, छियासीवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 में जो आया था वही होगा दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो एक बार दोस्तों मैं फिर से कहना चाहूँगा, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और जो मैं क्वेश्चन लाया हूँ आपको लग रहा है कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं या आ सकते हैं दोस्तों, या इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से कर लेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अगर आप चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और अपनी परीक्षा की तैयारी को आसान बनाने के लिए दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच ये रहा आपके सामने दोस्तों, देख लेते हैं क्या कह रहा है दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच। The right to free and compulsory education for children between age group six to fourteen has been included in Indian Constitution as. तो दोस्तों जो ये बात की गई है RTE Act में कि छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनके लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी गई जाएगी, एक कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल का आर्टिकल है उसमें जो लिखा है दोस्तों। तो अभी हमने जब थ्योरी बता रहे थे उसमें आर्टिकल इक्कीस ए की बात की गई थी। क्या की गई थी कि भाई इसके अकॉर्डिंग जो कॉन्स्टिट्यूशन में RTE Act को जोड़ा गया तो वो कौन से में जोड़ा गया, इक्कीस ए में। तो इक्कीस ए में जब आरटीई की बात की गई तो जाहिर सी बात है आरटीई इसी की वकालत करता है कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन प्रत्येक बच्चे को दी जाए दोस्तों। तो आर्टिकल इक्कीस ए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, option number C will be the right answer दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः ये रहा आपके सामने दोस्तों। Which agency has been assigned for monitoring of child's right to education at the national level? तो National Council Education Research and Training NCERT, या फिर National Council for Teacher Education NCTE, या फिर Central Board of Secondary Education CBSE, या National Commission for Protection of Child Rights. तो दोस्तों अभी जब हमने पढ़ाया था तो हमने बताया था इसकी मॉनिटरिंग कौन करेगा, निगरानी कौन करेगा दोस्तों आरटीई की, वो करेगा एनसीपीसीआर दोस्तों, National Commission for Protection and Protection of Child Rights. तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात ये रहा आपके सामने दोस्तों। The concept of inclusive education as advocated in the Right to Education Act 2009 is based on.
तो ये बिहेवियरिस्टिक प्रिंसिपल पर बेस्ड है या ए सिंपैथिक, सिंपैथेटिक की सहानुभूति की बात आ गई तो वैसे ही गलत हो जाएगा। और राइट वेस्ट ह्यूमैनिटिस्ट, ह्यूमैनिस्टिक पर्सपेक्टिव की बात की गई है, mainstreaming of disable by offering them primarily vocational education की बात की गई। तो दोस्तों वोकेशनल एजुकेशन क्या होता है दोस्तों, कोई प्रोफेशनल कोर्स करना, जैसे बीएड है, बीटीसी है, एमबीए है, एमबीए है, बीबीए है, ये जो कोर्स होते हैं ये क्या कहलाते हैं दोस्तों, हमारे वोकेशनल कोर्स कहलाते हैं। तो इसकी तो बात की नहीं गई है दोस्तों, वो की गई है राइट वेस्ट ह्यूमैनिस्टिक पर्सपेक्टिव की। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं next question, next question question number आठ, जो कि आपका आखिरी क्वेश्चन होने वाला है दोस्तों आज का। Which fundamental right of the Indian constitution is included in the right to education act. तो क्या जोड़ा गया है दोस्तों, जो कौन से विच फंडामेंटल राइट, कौन सा राइट जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया गया है राइट टू एजुकेशन एक्ट के द्वारा दोस्तों, इसके थ्रू दोस्तों। तो right of right related to culture, culture की बात की गई तो ये गलत हो जाता है। राइट टू फ्रीडम बिल्कुल नहीं, इसका तो एक अलग आर्टिकल है ही पहले से ही। राइट टू रिलीजन ये भी नहीं, इसमें भी ये भी बात हमारे संविधान में पहले से की गई है। जो ये जो बात की गई है राइट टू एजुकेशन एक्ट के द्वारा, वो कौन सा फंडामेंटल राइट जोड़ा गया, वो जोड़ा गया बेनिफिशियल राइट्स दोस्तों, समानता का अधिकार दोस्तों शिक्षा के लिए दोस्तों। Beneficial rights will be the right answer, option number D will be the right answer दोस्तों। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और आपको लग रहा है दोस्तों जो मैंने क्वेश्चन कराया है वो आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों आप क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर आप चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत पाने के लिए और परीक्षा की तैयारी को आसान बनाने के लिए दोस्तों। So thank you, thank you for watching.